Hello students of UKG class. Previous class में हमने क्या पढ़ा था? हाँ जी, छोटी की मात्रा पढ़ी थी ना, उसके शब्द पढ़े थे। तो आज हम कौन सा पेज पढ़ा था पिछले क्लास में? हमने पेज नंबर एट पढ़ा था। तो आज हम ई की मात्रा से रिलेटेड ही पेज नंबर नाइन करेंगे। कौन सी बुक का? स्वर नमन का। ओके, तो पेज नंबर एट पे हमने ई की मात्रा के कुछ शब्द पढ़े थे। अब आपका होमवर्क क्या है? आपने पेज नंबर एट से ई की मात्रा के दस शब्द अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखने हैं। ओके, उसके बाद आप पेज नंबर नाइन देखेंगे, इस पे भी ई की मात्रा के शब्द हैं। कौन सी की मात्रा होती है ये? हाँ जी, छोटी ई की। कहाँ लगती है ये? अक्षर से पहले। तो चलो आज हम रीड करना शुरू करें। चलिए, put your finger here everyone and speak loudly. Okay, बे आ रे ई श बारिश, ए आ ई आई बारिश आई, उसके बारे में पढ़ेंगे हम। ओके, चलो फर्स्ट वर्ड पे उंगली रखेंगे। रे ई मैं रिम, झ ई मैं झिम। क्या बन गया? रिम झिम। रे ई मैं झ ई मैं रिम झिम। बे आ रे ई श बारिश, ए आ ई आई, से आ ई के ई ल साइकिल, पे रे पर, मैं ते मत, च ल ई ए चलिए, भ आ ई भाई, स व ई ते आ सविता, उ ठ उठ, प ई के न ई के पिकनिक, प र पर, च ल चल, है रे ई हरी, कै, ई, ध, रे, किधर, ए, ब, अब, ग, ये, आ, गया, न, ई, कै, ल, निकल। Okay, and read it, read it again. Okay, this is your homework. And now see आगे क्या दे रखा है आपका, इसी पेज पे नीचे आपको कुछ प्रश्न करने हैं, ठीक है, उनको आप आंसर लिखेंगे उनके। जैसे फर्स्ट आपका दे रखा है, चित्र देखकर शब्द पूरे कीजिए, यानी कि कुछ पिक्चर्स आपको दे रखी है, उनको देख करके उनके शब्द पूरे करने हैं। ओके, तो देखो सबसे पहली पिक्चर किसकी है? हाँ जी, किसान की है। तो उसमें कुछ शब्द तो लिखे हुए हैं, लेकिन कुछ, सॉरी, कुछ अक्षर लिखे हुए हैं, कुछ अक्षर लिख के हमने पूरा शब्द बनाना है, ठीक है। तो आप जहाँ पे डैश दिखाई दे रहे हैं ना आपको, ये देखो मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार, ये डैश दिखाई दे ना, सीधी लाइन खींची हुई है, तो इस लाइन के नीचे आप लिखेंगे, ठीक है। तो पहले लिखो कै, कै पे छोटे ई की मात्रा लगेगी, कहाँ लगेगी, कैसे पहले लगानी है, ठीक है। देखो मैंने बताया था ना ई की मात्रा कैसे लिखी लगाई हुई है, दिखाया था ना मैंने पहले, मैं फिर से दिखा देती हूँ। जैसे देखो रे पे लगी हुई है ई की मात्रा, रे से पहले लगा रखी है, है ना, ऐसे ही आप लगाएंगे, लिखा कै लिखा और उस पे कैसे पहले ई की मात्रा लगा दीजिए, शब्द बन गया किसान। ओके, अगला शब्द क्या है आपका? हाँ जी, हिरन है। तो लिखो पहले है और उससे पहले मात्रा लगा देंगे ई, ही लिखेंगे हिरन, ठीक है। आगे री तो लिखा हुआ है, लेकिन इसके बाद के अक्षर लिखने हैं। लिखो श, षटकोण वाला श, और श से पहले ई की मात्रा शी, ऋषि। अगला वर्ड बनेगा क्षत्रिय, तो त्रय लिखो, त्रय त्रिशूल होता है ना, तो त्रय त्रिशूल लिखा, और मात्रा कहाँ लगेगी? त्रय त्रिशूल से पहले लगेगी, त्रय पे, त्रय के ऊपर लगेगी, मतलब त्रय पे मात्रा लगाने लेकिन उससे पहले, ठीक है। लगाया त्रय ई, क्षत्रिय। आगे है रंगीन छपे अक्षर पर ई की मात्रा, ई की मात्रा कौन सी, देखो इसमें दिखा भी रखा है, आपको दिखाई दे रहा है, मेरा ये सर्कल जो है इसके ऊपर है, हाँ जी, ये हमारी ई की मात्रा होती है, ठीक है। लगाकर सही शब्द लिखिए, तो जो रंगीन वाले शब्द अक्षर दे रखे उन पे ई की मात्रा लगानी है। जैसे पहले में आपका शब्द दे रखा है द ले, तो उसमें रंगीन अक्षर कौन सा है, द, तो द पे ई की मात्रा देखो लगाई इन्होंने, तो क्या बन गया, द ई ले दिल बन गया, है ना। तो ऐसे ही अगला हमारा रंगीन शब्द कौन सा है, स है, है ना। तो चलो लिखो पहले ऐसे कैसे लिखेंगे, स, स पे ई की मात्रा लगाओ, ई रे, सिर।
आगे लिखेंगे रे, वे। वे पे ई की मात्रा लगेगी क्योंकि वो रंगीन शब्द है। तो हमारा शब्द बनेगा रे, वे, ई, रवि। ओके, नेक्स्ट में लिखेंगे हम कै, वे, ई। वैसे पहले ई की मात्रा लगाएंगे, कवि। आगे बै, न, ई, ये, आ, बनिया। आगे जय, ई, तै, न, आ, जितना। ओके, आगे वाला क्वेश्चन क्या है? साफ साफ लिखिए। आपको ना कुछ शब्द दे रखे हैं, उनको आपने अपनी कॉपी में साफ साफ लिखना है। जैसे शब्द कौन से आपके फर्स्ट वाला देखेंगे, रे, वे, ई, रवि, कै, वे, ई, कवि, छ, वे, ई, छवि, मैं, ई, ले, मिल, ग, ई, न, गिन, द, ई, न, दिन। ओके, ये आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखनी है। ओके, नेक्स्ट क्या दे रखा है? बॉक्स बना रखा है, तो बॉक्स में दिए गए अक्षर पर ई की मात्रा लगाकर सही शब्दों को लिखिए। तो बॉक्स में कौन सा शब्द अक्षर दिया हुआ है? कै दिया हुआ है, यानी कि जितने भी शब्द आपको दे रखे हैं हर एक में कै पे ई की मात्रा लगानी है, कै अक्षर पे, ठीक है। जैसे पहले पे कै पे ई की मात्रा लगाई तो शब्द बन गया किशमिश, तो ऐसे ही अगले पे लगाएंगे, कै पे ई की मात्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा, लिखो कै ई तै आ बै, क्या बन गया? किताब। तो अगले में भी सेम ऐसे ही लाइन के नीचे लिखना है आप लोगों ने, ठीक है। तो लिखो तै कै, कै पे ई की मात्रा लगाएंगे, ये आ, तकिया। अगला लिखेंगे कै ई से आ न, किसान। ओके, तो ये आपकी क्या थी? ई की मात्रा थी, जिसे आपने लर्न करना है अच्छे से कि ई की मात्रा की पहचान करनी है। कौन सी ई की मात्रा? छोटी ई की मात्रा, लेकिन पढ़ते वक्त इसको छोटी ई की मात्रा नहीं बोलेंगे, सिर्फ ई बोलेंगे, ठीक है। तो आपको दो मात्राएं करा दी गई हैं, आ की और छोटी ई की, तो दोनों में आपको पहचान करनी है अच्छे से, इनको लिख लिख के देखना है ताकि आपको पहचान हो जाए। ओके।